Financial Condition Index में हुआ बहतरीनी इजाफा, उद्योग जगत के ताजा सर्वे में अर्थविवस्था में विश्वास 28 फिस्दी तक बढ़ा, कारोबार की लागत घटने से कारोबार के माहौल में हुआ सुधार, लेकिन अभी निवेश होना बाकी Enforcement Directorate ED शराप कारोबारी विजल मालिया की 6,000 करोड रुपए से अधिकी एसेट्स को करेगा टैच, Money Launching और Bank Loan Fraud के लिए होगी कारेवाई, ED ने PMLA Special Court से मालिया का भिटन से प्रत्यारपन की तयारिक शुरू की नीतियायोग ने सारवजिनिक सेक्टर की 8 यूनिट्स को बंग करने की सिफारिश किया है, नीतियायोग ने कहा कि 74 POCs में से 8 की हालत, बेहर नाजो, बजट में की गई थी घुशना, काबिनेट जल्धी ले सकती है फैसला एर इंडिया में विनिवेश की कोई यूजना नहीं, 2019 तक कंपनी को प्रॉफिट में लाने का लक्ष, एर विशिन सेक्रेटरी का बयान अगले 5 सालों में 100 एरक्राफ्ट्स खरीदने का है प्लान पसरकार किफायती कीमत पर दवाओं की उपलबता सुनिश्चित करने के लिए इस साल का चयन कर उनके विकास पर जोड़ देगी ताकि वे ग्लोबल स्टैंडर्ड के संस्थान के रूप में उभर सकें